Hello students, welcome back to our YouTube channel JK toppers academy. So यहाँ पर आप स्टूडेंट्स के लिए एक रिमाइंडर है। यहाँ पर जो बच्चे टेंथ पास हैं, जिन्होंने अभी तक ये फॉर्म फिलअप नहीं किया है, वो यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर लीजिए, क्योंकि इसकी लास्ट डेट जो है वो फोर्टीन अक्टूबर को इसकी लास्ट डेट है। और याद रखिएगा, इसकी लास्ट डेट पर साइट बिल्कुल नहीं चलती है लास्ट टू डेज़ पर। फिर बाद में मत कहना कि हमें जो है इसकी अपडेट जो है वो लेट मिली। तो यहाँ पर आप स्टूडेंट्स को बार बार यही बताया जाता है कि फाइनली एसएससी जीडी के जो फॉर्म है वो यहाँ पर निकल चुके हैं। एसएससी जीडी यानी कि सर्विस सिलेक्शन कमीशन, इनकी तरफ से जो नोटिस जारी किया गया था, जिसके फॉर्म जो है वो पाँच तारीख से शुरू हुए थे, पाँच नौ को, ठीक है। और इसकी लास्ट डेट फोर्टीन अक्टूबर को है, जिसमें आपको पोस्ट यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगी और इसमें वैकेंसी भी जो है वो भी अच्छी खासी है। और इसका एग्ज़ाम जो है वो सीबीटी मोड होगा, यानी कि कंप्यूटर पर आपका एग्ज़ाम होने वाला है और जनवरी फरवरी में आपका इसका एग्ज़ाम होगा 2025 में, ठीक है। तब तक के लिए सिलेबस, एज सब कुछ आपको इसी में मिलेगा। अब यहाँ पर देखिए, जो बच्चा सबसे पहले चैनल पर नया जुड़ा है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर रखिएगा। सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए, आपकी सैलरी लेवल वन की अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार के बीच आपकी सैलरी रहने वाली है, जो सिपाही जो एनसीबी के होंगे। और तीन जो है पे लेवल उनका है जो बाकी पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे, जिसमें इक्कीस हज़ार से सत्तर हज़ार तक सैलरी आपकी रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए आप, यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए, मेल और फीमेल की ये वैकेंसी दी गई है, तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। और आप स्टूडेंट्स ने अप्लाई करने के लिए eight zero eight two eight seven four one one zero पर व्हाट्सएप मैसेज करना है और वहाँ पर आपका फॉर्म जो है घर बैठे भी फिलअप हो जाएगा। चाहे तो आप साइबर कैफ़े जाके भी फिल करवा सकते हैं, ठीक है। अब इसमें जो पोस्ट है वो कौन-कौन सी है। सबसे पहले पोस्ट बीएसएफ की है, यहाँ पे देखिए सीएसएफ है, सीआरपीएफ है, एसएसबी है, आईटीबीपी है, असम राइफल है, एसएसएफ है और एनसीबी है, ठीक है। यहाँ पर मेल भी हैं और फीमेल भी इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकती हैं। सबसे मेन बात ये होती है कि आपका जो है एग्ज़ाम क्लियर होना चाहिए। कई फीमेल्स को यहाँ पर घर से एलो ही नहीं होता है कि आप जो है इस फोर्स में ज्वाइन करें, आर्मी हो गई, पुलिस हो गई, ठीक है ना।
तो कोशिश ये कीजिए, फॉर्म फिल कर लीजिए और आपको, आप कोशिश कीजिए पढ़ने का। आपका जब एग्ज़ाम क्लियर हो गया फिर आपके पेरेंट्स भी मान जाएंगे, ठीक है, हर चीज़ आपके पास होगी, क्योंकि जब जॉब लग गई तो हर चीज़ आपके पास होगी, ठीक है। अभी इतनी सारी वैकेंसी निकल के आई है तो कोई तो इसको छोड़ेगा नहीं, ठीक है ना। मेल फीमेल दोनों लगा सकते हैं। अच्छा, अब हम बात कर लेते हैं इसमें जो एज रखी गई है ओपन मेरिट की, जनरल कैटेगरी की, जिसमें 18 से 23 तक आप फॉर्म इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर किसी की कैटेगरी एससी है, एसटी है, तो उसको 5 साल और छूट दी जाएगी, यानी कि अगर 23 साल तक आप जनरल कैटेगरी वाले लगा सकते हैं तो 5 साल और ऐड कीजिए तो 28 इयर्स जो एससी एसटी के हैं 28 साल तक इसको फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। ओबीसी वाले जो हैं उनको 3 साल की छूट है, जो कि इसमें 26 साल के बच्चे हैं तो वो भी लगा सकते हैं। एक्स सर्विसमैन को 3 साल की छूट दी जाती है, ये भी 26 इयर्स तक लगा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपके लिए जो है काफ़ी सारी जो है इन्होंने एज रिलैक्सेशन रखी गई है, ठीक है। और आपके सारे डाउट क्लियर हो गए यहाँ पर। अब बात कर लेते हैं जिसके पास एनसीसी ए बी सी सर्टिफिकेट है तो उसको इतने परसेंटेज छूट मिलेगी किसमें, एग्ज़ाम में 5% मार्क्स उसको इसके ही मिल जाएंगे एनसीसी के, ठीक है। और अप्लाई करने के लिए नाम हम नंबर हमने ऑलरेडी शेयर कर दिया है, आप जल्दी से अप्लाई कर लीजिए। और इसका एग्ज़ाम सेंटर आपको बता देते हैं। इसका एग्ज़ाम जो है यहाँ पे चंडीगढ़, मोहाली, हमीरपुर, शिमला, जम्मू, सांबा, श्रीनगर, लेह, अमृतसर, बठिंडा, तो इन जगहों पे आपका एग्ज़ाम होगा। जैसे आप फॉर्म फिल करते हो तो आपको यहाँ पर कहा जाता है कि आपने फर्स्ट यानी कि एग्ज़ाम जो है वो आपने कहाँ देना है। अगर आप जम्मू देना चाहते हो तो जम्मू रख सकते हो, अगर आप सांबा देना चाहते हो तो आपका पेपर सांबा में होगा, ठीक है। और अगर जहाँ भी आप चाहो वहाँ पे आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो है ये सिलेबस है जो सीबीटी मोड का है, जैसे कि part A B C D में चार में आपको डिवाइड किया जाएगा, चार पार्ट में, जो कि ये सिलेबस है, जिसमें 20 क्वेश्चन हैं 40 मार्क्स के, यानी कि पर क्वेश्चन हर एक क्वेश्चन जो है वो 2 मार्क्स का आएगा, ठीक है। और 60 मिनट आपको दिए जाते हैं। जीके जी अवेयरनेस और जनरल नॉलेज जो है ये भी सेम 20 क्वेश्चन 40 मार्क्स के हैं। मैथ भी चाल बीस क्वेश्चन होंगे जिसमें 40 मार्क्स होंगे। इंग्लिश हिंदी भी जो है 20 मार्क्स चालीस मार्क्स सॉरी 20 क्वेश्चन 40 मार्क्स के, ठीक है। तो टोटल आपका एग्ज़ाम जो है चार चार आठ चार बारह तो चार सोलह, ठीक है, 160 मार्क्स का आपका पेपर होने वाला है, ठीक है।
तो यहाँ पर आप बच्चे कोशिश कीजिए कि इसका सिलेबस यहाँ पर आप डिटेल में पढ़ सकें। यहाँ पे देख सकते हैं ये डिटेल में सिलेबस है और ये पीडीएफ मैं आपको दूंगी कहाँ पे, टेलीग्राम पर। टेलीग्राम का लिंक कहाँ मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। तो वहाँ पे जाके आप जो है इस पीडीएफ को रीड कर सकते हैं और फिर फॉर्म जो है फिलअप कर दीजिएगा, ठीक है। लास्ट डेट का वेट नहीं करना है। मेल की इसके बाद आपकी रनिंग होगी। सबसे पहले आप ये मत सोचो अब मेरी इसमें रनिंग है मैं दौड़ नहीं पाऊँगी, तो सबसे पहले आप एग्ज़ाम क्लियर करो। एग्ज़ाम क्लियर कर लोगे तो उसके बाद जो है आप रनिंग का भी जो है मॉर्निंग जो है मॉर्निंग में आप वॉकिंग जाइए, ठीक है, थोड़ा बहुत टाइम निकाले तो रनिंग जो है फीमेल्स की कम है, ठीक है। फीमेल्स की रनिंग कितनी है, 1.6 किलोमीटर, वो भी साढ़े आठ मिनट में, ये तो इजीली हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पर जो लद्दाख वाले बच्चे हैं उनको फीमेल्स को 800 मीटर रनिंग करनी है 5 मिनट में, और ये मेल की रनिंग है 5 किलोमीटर 24 मिनट में कंप्लीट करनी है एसएससी जीडी में, ठीक है। और लद्दाख वाले कितनी करेंगे, 1.6 किलोमीटर, वो भी 7 मिनट में, ठीक है। तो बाकी जो है आपके सारे डाउट इस वीडियो में मैंने क्लियर कर लिए हैं, और फिर भी कोई डाउट है कमेंट कर सकते हैं। एज आपको जो एज का डाउट था वो भी मैंने क्लियर कर दिया है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ। Bye bye students, have a nice day.